कभी सोचा है आज सौ रुपए का closing price कल का opening price क्यों नहीं बनता? ऐसा इसलिए because overnight market and stock का सेंटिमेंट चेंज हो जाता है। ये चेंज इकोनॉमिक फैक्टर्स की वजह से हो सकता है, जैसे कि इंटरनेशनल मार्केट में अगर क्रूड ऑयल के प्राइसेस बढ़ जाएं तो ऑयल मार्केटिंग कंपनीज के अगले दिन की opening price पर ये इंपैक्ट डाल सकते हैं। तो वहीं ये चेंज कंपनी की न्यूज़ की वजह से भी हो सकता है, जैसे आफ्टर मार्केट आवर्स के बाद अगर कोई कंपनी अपना रिजल्ट अनाउंस करती है तो वो रिजल्ट की अनाउंसमेंट भी अगले दिन की opening price पर इंपैक्ट डालती है। अक्सर अगर न्यूज़ पॉजिटिव हो तो ओपनिंग ऊपर होती है एंड अगर नेगेटिव हो तो ओपनिंग नीचे होती है। इसके अलावा आफ्टर मार्केट ऑर्डर्स यानी कि मार्केट बंद होने के बाद भी जब बाइंग एंड सेलिंग के ऑर्डर्स प्लेस किए जाते हैं तो वो भी अगले दिन की opening price पर इंपैक्ट डालते हैं।